एक पूरी बस्ती को आख के हवाले कर दिया गया लप्टों में सब कुछ स्वाहा हो गया मिट्टी और ईट के दिवारों पर खपरेल और फूस की छते थी इन छतों के नीचे दर्जनों परिवार रहते थे ज्यादा तर बिहार के महादलित समाज से आने वाले मांशी यानि मुसरों के परिवार जिनके घर जलाए गए उनका दावा है कि इस जमीन पर दश्कों से बसे हुए थे लेकिन कुछ दबंग इसे अपना बता कर हटने को कह रहे थे कबजा नहीं हटाया तो गुधवार को पहले बस्ती को दबंगों ने घेरा फिर गोलिया दागी और इसके बाद आग लगा दी घर्टना के कुछ देर बाद मौके पर सुशासन राज के सरकारी रक्षक पहुँचे अपसर पूरे अमले के साथ आये थे लिकन उनके सामने भी लप्टें धढ़कती ही रही इस बीच पुलिस वाले और अपसर इस हिसाब में जुटे दिखे कि कुल कितने मकान खाक हुए लेकिन ये हिसाब भी दुरुस्त नहीं था बाद में पुलिस ने 25 से 30 घरों में आग लगाए जाने की बात कही जान जारी है दस लोगों को गिरफ़तार किया गया है मौके से कार्थूस के खूके मिले हैं इसे फाइदिंग का सबूत माना जा रहा लगाया गया है डीम साब को भी दिया गया है इसकी सर को भी दिया गया है आपको थाना में भी दिया हुआ है इस घटना पर राजनुती भी सुलग उठी सियासत दान आज पर रूट या सेंखने में जुटे हैं इसमें और प्र्रायस दिया हुआ है इसको मैं देखो का और पता करऊगा किは पर क्या हुआ है केंदर सरकार भाजपा की, राज्ये सरκार, भाजपा की, मिली जुली सरकार उसके बाद ये 21 शताबदी के तथाकतित न्यू इंडिया में हो रहा है जहां दलितों के साथ कबूल नामा है कि उनका राज जंगल राज था और ये जंगल राज वालों नहीं किया है एक तरफ सियासत गरम है दूसरी तरफ नवादा में पेड़ित परिवारों के बच्चों को खाना तक नसीब नहीं वो घंटों भूखे प्यासे रहे चुला भी जल गिया नाज भी जल गिया अभी तक ले कुछ नहीं पर सासन कुछ ने कपरा लता सब जल गिया है अभी भूखे मार रहे हैं पर एक्स्क्लूसिव और इंसाइफ़ विडियोस सब्स्क्राइब तो आर न्यू चैनल एवीपलाइव प्रेमियल